नमस्कार दोस्तों, मैं Nagina Sharma BOKARO GARDEN में आप सभी का तहे दिल से स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं आपसे ये दिखाने जा रही हूँ, शेयर करने जा रही हूँ कि कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो आपको बहुत आसानी से cutting लग जाती है, यहाँ तक कि वो पानी में भी अच्छे से ग्रो करते हैं, बशर्ते कि पानी जो आप दे रहे हो पानी अच्छी हो, केमिकल वाली पानी ना हो। और साथ ही आप यहाँ देख रहे होंगे कि मैंने लक्की बम्बू के cuttings इसमें डाल रखे हैं और ये देखो आप किस तरह से इसमें रूट हो गए हैं, कितने खूबसूरत से रूट इसमें निकले हुए हैं। और इसको अगर पानी में ही मैं रख लेती हूँ तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ये पानी में भी अच्छे से ग्रो हो जाता है। दोस्तों, इसमें ढेर सारे पौधे आते हैं जो पानी में ही ग्रो आप कर सकते हो, जिसमें आपका मनी प्लांट भी है, सिंगोनियम भी है और ढेर सारे पौधे मैं समय समय पर आपको बताते रहती हूँ कि पानी में भी आप ग्रो कर सकते हैं। अब मैं जो आज आपसे शेयर करने जा रही हूँ उसमें है ये अल्मोनियम का पौधा, अल्मोनियम प्लांट इसको कहते हैं। इसको भी मैंने पानी में cutting डाल के ग्रो करके आपसे शेयर की है। अब देख लो कितने अच्छे से इसके रूट आए हुए हैं। अब सवाल ये है कि ये कितना आसान है, इससे ज़्यादा आसान और क्या हो सकता है कि ये आप एक cutting लो और पानी में उसको डाल दो और ये करीब करीब 20 से 25 दिन में इसके रूट इस तरह से निकल गए हैं। तो एक cutting से कितनी आसानी से लग जाती है, आप भी इसको लगा सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत पौधा, जिसके आप लिप्स देख रहे होंगे इतने खूबसूरत होते हैं। और चूँकि इसे मुझे गिफ्ट करने हैं तो गिफ्ट करने हैं तो इसको मैं पानी में नहीं रख के इसको अब मैं पॉट में, किसी पॉट में, एक पॉट में लगा देती हूँ। तो मैंने एक पॉट ले ली है और इसमें बस खेत की सॉइल मैंने डाली है, कुछ खास नहीं है, और इसी में इसको लगा देते हैं, ग्रो कर देते हैं। तो थोड़ी सी मैंने सॉइल नीचे रख दी है और अब पौधे को इसमें डाल देते हैं और ऊपर से फिर इसमें सॉइल डाल देते हैं। दोस्तों, बहुत आसानी से लगने वाला पौधा है, तो इसको आप बिगनर्स प्लांट भी कह सकते हैं। जो लोग ज़्यादा पौधा नहीं लगाए हैं अभी तक वो इसको आसानी से लगा सकते हैं। और रही बात इसकी केयर की और क्या कुछ इसको चाहिए, तो इसके लिए मैंने पहले से वीडियो डाल रखी है। अगर आप चाहें तो उसको जा कर के वहाँ BOKARO GARDEN में जाकर आप उसको चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। दोस्तों, अब इसको मैंने सॉइल में लगा दी है और पानी दे देते हैं और कहीं ठंडी जगह में जहाँ छाया वाली धूप हो वहाँ इसको कुछ दिन के लिए रखते हैं। बस दोस्तों, ये अब मैं आपको ये शेयर कर दे रही हूँ कि मनी प्लांट का जो एक प्रश्न आया था कि मनी प्लांट में जो रूट रहते हैं उन्हीं को लगाना चाहिए। जैसे इसमें से देख रहे हैं आप, जगह-जगह से रूट निकलती है, तो इसी को लगाना चाहिए, या बगैर रूट वाले भी आप लगा सकते हो। तो इसको मैं आपको दिखला दे रही हूँ। कुछ में तो रूट हैं, जैसे यहाँ आप देख रहे हो, ये सब में रूट आपको दिखाई दे रही है, लेकिन इसमें बिना रूट वाली भी ये पौधे हैं, इसको भी आप लगा सकते हो। हाँ, केवल करना यही है कि नीचे जिस जो आपको पानी के अंदर जाना है उस पोर्शन में से आपको लिप्स जो इसके पत्ते हैं उसको कट करके आपको हटा देनी है। तो मैं बस इसको ऐसे निकाली, सबके पत्ते हटा दिए और यहाँ एक पानी भर के मैं रखी हूँ, इसी में मैं इसको डाल दूँगी। तो इस तरह से आप मनी प्लांट हो या कोई भी आप जो यहाँ देख रहे हैं जिसको मैंने आपसे अभी शेयर की है, इसको भी मैंने इसी तरह से एक cutting को, मात्र एक cutting को मैंने डाला था पानी में और देखिए कि ये पौधा बनकर तैयार हो गया। तो बस इसी के साथ आज चलती हूँ। सबकी केयर और क्या फर्टिलाइज़र करने हैं और क्या कुछ करना है, ये सारी की सारी वीडियो आपको BOKARO GARDEN में मिल जाएगी, तो आप वहाँ जा कर के देख सकते हैं। अब अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और मेरे बच्चों को मेरा बहुत बहुत प्यार।